मॉर्निंग बेटा, आज हम लिखेंगे ढ से ढक्कन। क्या है ये? ढ। ठीक है, ड डमरू तक लिख लिया ना, अब हम लिखेंगे ढ। ढ से ढक्कन, ठीक है ठीक है, ढक्कन। तो इसको लिखना कैसे बेटा, ये देखेंगे आप। आपके मम्मा पहले जो हैं वो डॉट के साथ जो ढ लिख देंगे, है ना, और आप पेंसिल से आपने ऐसे सीधी डॉट डॉट को मिलाना है, फिर एक नीचे को आएगा डॉट और इसको आपने ऐसे मिलाना है, जैसे ट टमाटर लिखते हैं वैसे ही, और इसको बीच में ऐसे टर्न कर देना है अंदर की तरफ को, ये बन जाएगा ढ। फिर से देखेंगे बेटू, पहले सीधी लाइन लगाएंगे आप, फिर नीचे को छोटा सा डंडा, फिर इस डॉट को मिलाते हुए मिलाते हुए आप लिख देंगे ट, बाहर नहीं निकालेंगे इसी के ऊपर, और इसको बीच में ऐसे कर देना है। ड ढक्कन, ढ ढक्कन, ऐसे सीधी लाइन, फिर आप ऐसे सीधा डंडा और इसको ऐसे मोड़ते हुए इसे ट टमाटर बन जाएगा, और इसको आपने इसके बीच में टर्न कर देना, ये बन जाएगा ढ ढक्कन। बेटा इसके बाद आपको सिंगल डॉट के ऊपर लिखना बताती हूँ। जैसे ये सिंगल डॉट है, ठीक है, तो आपने ऐसे सिंगल डॉट से ऐसे सीधी लाइन लगानी है, फिर ये छोटा सा डंडा, ठीक है, और जैसे आपने ट टमाटर लिखा था, कैसे लिखा था, सी फॉर कैट डाल के, है ना, और इसको आपने यहाँ पे ऐसे घुमा देना है, ठीक है, ऐसे सीधी लाइन, छोटा सा डंडा, ट टमाटर, और इसको बीच में ऐसे टर्न कर देना है, अंदर की तरफ को मोड़ देना है, बन जाएगा ढ ढक्कन। सीधी लाइन, छोटा सा डंडा, ट टमाटर, और इसको आपने ऐसे टर्न कर देना है, बन गया ढ ढक्कन। क्या बना? ढ ढक्कन। छोटा सा डंडा और इसको ऐसे टर्न किया और ऐसे, क्या बन गया? ढ ढक्कन। ठीक है बेटू, तो आपने इस तरह से लिखना है, ढ से ढक्कन। ठीक है बेटू, तो ओके बेटा, बाय।